बिहार के कटिहार में पुलिस फाइरिंग में अब तक दो लोगों की मोत बिहार के कटिहार जिले में बुद्वार को बेहतर बिजली अपूर्ति की मांग कर रहे परदर्शन कारियों दुवारा किये गए पत्राव के बाद पुलीस की गोलिबारी में दो वेक्तियों की मोथ हो गई पटना में पुलिस मुख्यालाए के अनुसार बार्शोई थाना में महज 100 फीट की दूरी पर हुई इस घटना में एक दर्जन से अधिक पुलिस कर्मी घायल हो गये बिहार पुलिस के मुताबिक बुदबार लगभग साड़े बारबज कटिहार जिले के बर्शोई में बिजली की कथित समय साको लेकर बिजली विभाक के कारेलाए पर लगभग एक हजार की सैंखा में एस्थानिय नागरिक द्वारा उग्रफ परदर्शन किया गया उग्र परदर्शन के करम में भीड में समानलित और समाजिक चत्वों ने बिजली करियों पर हमला कर दिया पूलिस ने कहा कि घटना की सुझना मिलते ही बिजली विभाक के करेलाए पर पहुंची पूलिस टीम पर भी उग्र और समाजिक तत्थों द्वारा लाठी, डंडो, इंट तथा पत्थर से जानलिवा हमला किया गया पूलिस के दवारा उप दरवियों को पहले चतावनी दी गई, चतावनी नहीं मानने पर सिमिद बल परियोग कर उन्हें नियंतरित करने का परियास क्या गया किन्तु भीड नियंतरित नहीं हुई तथा हमला करती रही ऐसे ही पल-पल की छोटे बड़ी और देश बीदेश के खबरों के साथ जोड़े रहना के लिए बैक टो बैक नियुज को सब्सक्राइब किज़े ज़िए आप फेस्बुक पेज़ पर देखरते पेज़ को फोलो किज़े अपनी राकमन पर जरू देश अतरक रहे अलट र